Hello everyone, very good afternoon. मैं अंजलि पांडे आप सभी का agriculture and GK e learning platform पर स्वागत करती हूँ। मैं आज आपके सामने आई हूँ with the question paper of assistant commissioner of food safety. ठीक है, तो ये क्वेश्चन पेपर मैं आपके सामने लेके आया हूँ ताकि आपको पता चल सके कि फूड सेफ्टी ऑफिसर के अंदर आपके कैसे कैसे क्वेश्चन जो हैं वो अराइज होते हैं। ठीक है, तो वीडियो में आप बने रहिए। आप लोगों के लिए एक इम्पोर्टेंट इन्फॉर्मेशन है, अगर आप Jammu Kashmir assistant commissioner of food safety के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं तो आपके लिए है एक कंप्लीट कोर्स जिसमें आपको प्रोवाइड किया जा रहा है स्टडी मटेरियल जो है आपका ई बुक, ठीक है, आपका क्वेश्चन बैंक प्रोवाइड किया जा रहा है, आपको टेस्ट सीरीज प्रोवाइड किया जाएगा, यूट्यूब क्लासेस और उसकी नोट्स जो है वो मिल जाएंगे, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर मिल जाएंगे, अ क्वालिटी कंटेंट जो कि आपका, आपका ये जो ड्रीम है assistant commissioner of food safety officer exam को क्रैक करने का, उसको फुलफिल करेगा। और इस इस कोर्स की जो प्राइस है वो सिर्फ थर्टीन हंड्रेड रुपीज़ है, यानी कि तेरह सौ की मिनिमल कॉस्ट प्राइस पे आप इस कोर्स का बेनिफिट जो है वो उठा सकते हैं। तो अगर आप इस कोर्स में इनरोल करना चाहते हैं तो उसकी जो लिंक है वो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल है, वहाँ से जाके आप इस कोर्स में इनरोल कर सकते हैं। वहाँ पे आपको मिल जाएगा हमारा पर्सनल कॉन्टैक्ट नंबर, जिसके थ्रू आप क्या कर सकते हैं, आप हमसे अगर कोई भी इंक्वायरी हो, if you have any inquiry regarding this course, तो आप उस पर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, आपकी क्वारीज जो है दूर हो जाएगी और आप इस कोर्स में इनरोल कर सकते हैं। ठीक, क्वेश्चन स्टार्ट करने जा रहे हैं हम लोग। ठीक है, आपके सो, पहला क्वेश्चन क्या है आपका, देखिए ज़रा यहाँ पे पहला क्वेश्चन क्या पूछा गया है कि which is the most economical granulation process in term of time, labor and equipment। जो भी आपके फार्मास्यूटिकल ड्रग्स होते हैं, ठीक है, आपके कैप्सूल्स होते हैं, उनके अंदर आपका ग्रैनुलेशन का जो है प्रोसेस होता है। ठीक, तो उसमें ये पूछ रहा है कि कौन सा मेथड जो है वो आपका इकोनॉमिकली हेल्पफुल है फॉर टाइम, लेबर और इक्विपमेंट के तौर पे। तो आपका राइट आंसर क्या होगा, ड्राई ग्रैनुलेशन। ठीक है, ड्राई ग्रैनुलेशन में आपका समय भी बचता है, आपका लेबर और इक्विपमेंट सभी चीज़ का जो है सेविंग होता है, इसलिए आपका ड्राई ग्रैनुलेशन मेथड जो होता है वो इकोनॉमिकल मेथड जाना जाता है। अगला कह रहा है excessive moisture present in tablet granules is responsible for. ठीक है, जब आपके जो जो भी आपके कैप्सूल्स हैं, ठीक है, अगर उसके ग्रैनुलेशन या उसकी जो ऊपर की कोटिंग की गई है उसके अंदर जो उनको एक तरह से एक अग्लोमेंट जो उसका किया जाता है, ठीक है, तो उनमें अगर हम ये देखेंगे कि ज़्यादा अमाउंट में मॉइस्चर प्रेजेंट होगा तो कहीं ना कहीं आपको उसमें स्टिकीनेस की प्रॉब्लम जो है वो आएगी। So excessive moisture present in the tablet granule is responsible for its stickiness, यानी कि उनको चिपकने के लिए जो है आपका हेल्पफुल होता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन क्या है, One of the following equation is used to predict the stability of a drug product at room temperature from experiments carried out at a accelerated temperature. तो यहाँ ये कह रहा है कि ये जो आपका जहाँ पे आप एक ड्रग की स्टेबिलिटी चेक करते हैं, ठीक है, यानी कि वो ड्रग जो है वो आपका रूम टेम्परेचर पे कितना स्टेबल है, यानी कि वो रूम टेम्परेचर पे आपका जो है उसका जो प्रॉपर स्टेट है, उसके जो केमिकल्स हैं वो सही तरीके से रहेंगे यानी वो ख़राब ना हो जाए, उसको आप चेक करते हैं, ठीक है, उनको एक एसलेटेड टेम्परेचर के अंदर, ठीक है, एक एक्सपेरिमेंट जो कि आपका एसलेटेड टेम्परेचर के अंदर किया जाता है, तो वो किस इक्वेशन से आपको वो मिलता है, तो यहाँ पे आपका राइट आंसर होगा एरेनिस इक्वेशन। तो एरेनिस इक्वेशन से आप क्या टेस्ट करते हैं, टेस्ट करते हैं आपकी stability of a drug product जो होता है वो चेक होता है, ठीक है। चौथा नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है, which size, which capsule size has the smallest capacity. तो जो आपके साइज ऑफ कैप्सूल्स होते हैं वो आपने देखा होगा कि यहाँ पे आपके ऑप्शन दिया है फाइव जीरो थ्री थ्री जीरो, तो आपके जो ग्रैन्यूल्स का साइज है वो वेरी करते हैं कि उनके अंदर कितना डोजेज है, यानी उनका वेट कितना है, ठीक है। तो सबसे स्मॉलेस्ट जो होगा वो आपके फाइव का होगा, और जो है आपका सबसे जो बड़ा होता है वो आपका जीरो ट्रिपल जीरो होता है, ठीक है। ट्रिपल जीरो में कितना थाउजेंड एम जी होता है, डबल एम डबल जीरो अगर होगा तो उसमें seven point seven twenty five M G होता है, और अगर आपका जीरो है तो उसमें फाइव हंड्रेड एम जी जो होता है ड्रग की क्वांटिटी प्रेजेंट होती है। जितना कम नंबर उतना जो है ज़्यादा अमाउंट में ड्रग्स उसके अंदर एक कैप्सूल के अंदर प्रेजेंट होता है। लार्जर नंबर मतलब स्मॉलर अमाउंट में प्रेजेंट होता है, तो सबसे स्मॉलेस्ट कैपेसिटी जो होती है वो आपकी फाइव होगी इन ऑप्शंस के कंपेयर में, ठीक है। फिफ्थ नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है, contact angle of complete wetting is. जब भी आपके जो भी ड्रग्स है या फिर कोई एक सरफेस के अंदर कंप्लीट जब वेटिंग होगी तो उसके अंदर का जो एंगल होगा वो आपका 90, वो आपका 80 0 डिग्री सेल्सियस होगा, यानी बिल्कुल भी कोई एंगल नहीं होगा तो वो कंप्लीटली वेट हो जाता है, ठीक है। अगर 90 डिग्री का अगर एंगल है तो वो बिल्कुल अनवेटेबल कंडीशंस है उसके अंदर, ठीक है। तो यहाँ पे आपका राइट आंसर होगा जीरो डिग्री सेल्सियस।
सिक्स नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है, for the preparation of primary emulsion containing volatile the ratio of volatile water and gum is. तो जो आपका इमल्शन आप, वोलाटाइल ऑयल का जो इमल्शन करते हैं तो उसमें पूछ रहा है कि वोलाटाइल ऑयल, वाटर और गम का रेशियो कितना होना चाहिए। तो उसमें आपका जो रेशियो, इसका सही आंसर क्या होगा आपका two is to two is to one, यानी कि आपका जो है वोलाटाइल ऑयल जो है आपको टू परसेंट प्रेजेंट होना चाहिए, वाटर जो है वो दो अमाउंट में प्रेजेंट है और जो गम है वो आपका वन इज टू रेशियो में प्रेजेंट होना चाहिए, ठीक है। अगला क्या कह रहा है, creep test is use to analyse the visco elasticity, elasticity property of. तो आपको जो क्रीप टेस्ट होता है जब उसको आप प्रेस करते हैं तो उसके अंदर जो एक प्रेशर आपका दिया जाता है, ठीक है, एक पर्टिकुलर आपके जेल या ऑइंटमेंट के ऊपर, ठीक है, ताकि वो जब अप्लाई होता है वो एक सरफेस में कैसे आपका आगे चल के एक, आपने देखा होगा व्हाइट कलर के आपके ऑइंटमेंट होते हैं, बट आप जब उसको स्किन में अप्लाई करते हैं तो वो अपना टेम्परेचर के अकॉर्डिंग उनका अंदर चेंज आता है। तो वो क्रीप टेस्ट जो होता है वो यूज़ किया जाता है for checking the visco elastic property of ointment, ठीक है। तो ऑइंटमेंट की विस्को इलास्टिसिटी, इलास्टिसिटी, इलास्टिक प्रॉपर्टी को टेस्ट करने के लिए आप क्रीप टेस्ट यूज करते हैं इन ऑइंटमेंट, ठीक है। अगला आपसे पूछ रहा है sodium thiosulphate is added to eye drop as, ठीक है, जो आप आई ड्रॉप्स यूज करते हैं तो उसमें जो है आपका सोडियम थायोसल्फेट जो है वो ऐड किया जाता है एज एन एंटीऑक्सीडेंट, ठीक है। तो आपका एज एन एंटीऑक्सीडेंट आपका सोडियम थायोसल्फेट जो है वो आपके आई ड्रॉप्स के अंदर ऐड किया जाता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन पूछ रहा है what is the range of angle of repose for excellent flowing property of powder. तो आपका जो जितने भी पाउडर्स होते हैं, जितने भी आपके ड्रग्स के अंदर, जो भी फार्मा, फार्मेसी के अंदर जितने भी ड्रग पाउडर्स होते हैं उनका एक्सीलेंट फ्लोइंग प्रॉपर्टी कितने एंगल पे होगा, वो होगा आपका 25 डिग्री टू 30 डिग्री के एंगल पे, ठीक है। टेंथ क्वेश्चन कह रहा है Coulter counter method is use to determine. तो एक पर्टिकुलर ड्रग्स में या एक आपके कैप्सूल्स के अंदर की जो पार्टिकल साइज है उसको आप डिटरमाइन करते हैं बाय कॉल्टर काउंटर मेथड। तो right answer will be your particle size. Porosity का मतलब क्या होता है, अगला क्वेश्चन पोरोसिटी इज एक्सप्रेस्ड इन, यानी पोरोसिटी को आप किस में एक्सप्रेस करते हो। तो मेनली ये आपका रेशियो होता है टोटल वॉल्यूम के अंदर कितना पोर स्पेस प्रेजेंट है उससे आप पोरोसिटी को टेस्ट करते हैं, तो ये आपका परसेंटेज के अंदर जो है डिटरमाइन किया जाता है, ठीक है। Chemically spans are called as, अगर आप स्पैन्स को केमिकल टर्म्स में बोलेंगे तो उनका क्या, उसको क्या कहा जाएगा ये पूछ रहा है। तो sorbitan esters of fatty acids, ये आपका राइट आंसर होगा। Chemically spans are called as sorbitan esters of fatty acid, ठीक है।
अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, which one of the following physical property is not a rheological property. तो यहाँ पे पूछा है कौन सा इसमें से एक रियोलॉजिकल प्रॉपर्टी नहीं है, ठीक है। तो एक आपका ऑइंटमेंट हो गया या फिर आपका कोई भी जेल हो गया, उसके अंदर की जो रियोलॉजिकल प्रॉपर्टी उसमें से सरफेस टेंशन जो है वो नहीं आता है, ठीक है। तो ये आपका रियोलॉजिकल प्रॉपर्टी नहीं है। Viscosity, spreadability, body and split, slips, ये सारे प्रॉपर्टीज आपके आते हैं, लेकिन कहीं ना कहीं आपका सरफेस टेंशन की जो प्रॉपर्टी है वो नहीं आती है, ठीक है। वन, अ, अगला फोर्टीन नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है, a maximum sedimentation rate will be observed when zeta potential is, ठीक है। तो आपका जो जेटा पोटेंशियल है, अगर आपका मैक्सिमम सेडिमेंटेशन रेट कब आपका चेक किया जाएगा, जब आपका जेटा पोटेंशियल जो है वो आपका जीरो होगा, ठीक है। जब जीरो होगा तभी आपका जो सबसे ज़्यादा सेडिमेंटेशन यानी कि सबसे ज़्यादा सेडिमेंटेशन रेट आपके किसी भी ड्रग्स में देखने को मिलेगा, जब आपका जेटा पोटेंशियल जो है वो जीरो होगा। 115 नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है, which one of the following is not a derived property of powder. तो आपकी पाउडर की जो है क्या, कौन सी आपकी एक डिराइव्ड प्रॉपर्टी नहीं है, porosity, density, angle of repose या फिर एवरेज साइज। तो यहाँ आपका आंसर होगा जो होगा वो एवरेज साइज जो होता है वो एक डिराइव्ड प्रॉपर्टी नहीं है पाउडर की, ठीक है। अगला पूछ रहा है in conductivity test if bulb on passing electric current would be the type of emulsion. तो यहाँ पे कह रहा है कि अगर एक कंडक्टिविटी टेस्ट आपका किया जा रहा है और उसमें क्या हो रहा है कि बल्ब जो है वो यानी कि जो बल्ब है वो जल रहा है, ठीक है, तो उसमें आपका कैसा इमल्शन होगा, तो उसमें जो इमल्शन होगा वो ऑयल इन वाटर इमल्शन होगा, यानी कि आपके वाटर जो है वो आपका मेन कंस्टिट्यूएंट है जो कि आपकी कंडक्टिविटी को सपोर्ट कर रहा है और इसकी वजह से क्या हो रहा है कि आपका बल्ब जो है वो ग्लो कर रहा है, ठीक है। 117 नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है, osmotic pressure is a substance is a, ठीक है, यानी कि एक सब्सटेंस का जो ऑस्मोटिक प्रेशर होता है वो कैसी प्रॉपर्टी है, colligative property, additive property, constitutive property या नन ऑफ दीज। तो आपका ऑस्मोटिक प्रेशर मतलब क्या है कि किस प्रेशर से जो आपका जो मॉलिक्यूल्स हैं वो आपके हायर कंसंट्रेशन से लोअर कंसंट्रेशन की तरफ आपके मूव करते हैं, ठीक है, थ्रू सेमी परमेएबल मेम्ब्रेन, उसको क्या कहते हैं आप, ऑस्मोटिक प्रेशर कहते हैं, यानी मूवमेंट ऑफ पार्टिकल्स। तो वो आपका एक कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी है, ठीक है। अगला पूछ रहा है aromatic waters are, aromatic waters क्या होते हैं, तो aromatic waters are the saturated solution of volatile oils in water. जब वोलाटाइल ऑयल्स जो होते हैं उनका जब वाटर के अंदर आपका सैचुरेशन होता है तो उसको आप क्या कहते हैं, एरोमेटिक वाटर कहते हैं, ठीक है।
Caking of the suspension is observed in, तो जो आपके जो भी सस्पेंशन होते हैं उनके अंदर केकिंग यानी कि एक, एक ब्लॉक लाइक स्ट्रक्चर जो फॉर्मेशन होता है वो किसमें आपका आ, देखने को मिलता है, तो वो आपका डिफ्लॉकुलेटेड सस्पेंशन के अंदर आपको केकिंग की प्रॉब्लम जो है वो देखने को मिलेगी, केकिंग की जो प्रॉपर्टी है वो देखने को मिलेगी, ठीक है। 120 नंबर क्वेश्चन ये कह रहा है the solubility of drug in water is increased in the presence of large amount of water soluble additive because of, ठीक है। तो यहाँ कह रहा है कि एक जो आपका ड्रग होता है, ठीक है, जो भी आपका कैप्सूल है वो वाटर के अंदर उसकी सॉल्युबिलिटी जो है वो बढ़ जाती है in the presence of large amount of water soluble additive because of hydrotropy, यानी कि जो आपका वाटर के अंदर जो ड्रग्स है, ठीक है, और जो वाटर है, ठीक है, उसके अंदर का कंसंट्रेशन का डिफरेंस होता है, दोनों में कंसंट्रेशन का डिफरेंस होता है, और जो ऑस्मोटिक प्रेशर उस पर एक्ट करता है और वो क्या करता है, जितने भी ड्रग्स कंपोनेंट वो पानी में जो है वो घुल जाते हैं। तो ये क्यों होता है, ये आपका हाइड्रोट्रॉफिक प्रॉपर्टी की वजह से होता है, ठीक है। अगला कह रहा है if if the red blood cells are placed in hypotonic solutions they will, तो कह रहा है कि अगर आपके ब्लड सेल्स जो होते हैं वो आपके हाइपोटोनिक यानी कि जो आपका जो सोल्यूशन है उसके अंदर का कंसंट्रेशन कम है तो या ज़्यादा है, ज़्यादा कंसंट्रेशन है उसके अंदर किसी भी तरह का ड्रग का, तो आपका जो रेड ब्लड सेल्स है वो क्या होंगे, स्वेल अप हो जाएंगे, क्योंकि उसके अंदर जो है मूवमेंट होने लगेगा बाहर से, lower concentration to higher concentration जो है वो आपका मूवमेंट होने लगेगा। तो आपका क्या होगा कि एक जगह से बाहर की तरफ अगर हायर कंसंट्रेशन है तो आपका क्या होगा, मूवमेंट होने लगेगा अंदर की तरफ, ठीक है, तो ब्लड सेल्स के अंदर, और जब अंदर की तरफ मूवमेंट होगा तो क्या होगा, आपका जो सेल है वो स्वेल अप हो जाएगा, ठीक है। अगला क्या है, the alcoholic concentration of spirit is, आपका जो अल्कोहलिक कंसंट्रेशन, एक स्पिरिट जो होती है आपकी, ठीक है, उसके अंदर की अल्कोहलिक कंसंट्रेशन होती है वो ज़्यादा होती है किसकी, आपके एरोमेटिक वाटर से, ठीक है। स्मेल की अगर बात की जाए तो जो एरोमेटिक वाटर्स होते हैं उससे ज़्यादा आपका अल्कोहलिक कंसंट्रेशन प्रेजेंट होता है किसके अंदर, स्पिरिट के अंदर, ठीक है। In C G M P S G is related to, तो यहाँ पे पूछ रहा है कि जो आपका गुड मैन्युफैक्चरिंग प्रैक्टिस होता है, जो जी एम पी एस होता है, ठीक है, तो इसमें ये पूछ रहा है कि आपका जो है जी है वो किससे आपका रिलेटेड है, तो यहाँ पे आपका पैकिंग एंड लेबलिंग कंट्रोल से जो होता है आपका रिलेटेड होता है, ठीक है।
124 नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है, the C max in plasma concentration versus the time curve indicates. तो यहाँ पे ये कह रहा है कि सी मैक्स यानी एक आपके प्लाज्मा के अंदर कितना कंसंट्रेशन है, ठीक है, और अगर उसको आप टाइम कर्व के अंदर आप देखेंगे तो यहाँ पे आप देखेंगे कि रेट ऑफ एब्जॉर्प्शन यानी जिस रेट से वो एब्जॉर्ब कर रहा है वो उसी रेट से क्या करेगा, आपका एलिमिनेट करेगा। तो यहाँ पर राइट आंसर होगा rate of absorption is equal to the rate of elimination. अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, mottling in tablets means. Mottling क्या होता है कि आपके, अ, जो टैबलेट्स होते हैं उसमें जो कलर का डिस्ट्रीब्यूशन होता है वो आप मॉटलिंग उसका मतलब होता है, ठीक है। जब आप टैबलेट्स अलग अलग कलर्स के आप देखते हैं तो वो मॉटलिंग होता है। तो इसका मतलब होता है आपका unequal distribution of colour on a tablet, ठीक है। तो एक टैबलेट्स के ऊपर जो है अनइवन या फिर अन जो आपका एक सही अमाउंट बनी अनइक्वल डिस्ट्रीब्यूशन, कहीं कहीं ज़्यादा कहीं कम, वो होता है आपका मॉटलिंग इन टैबलेट्स, ठीक है। यहाँ पे पूछ रहा है the ratio of rate of urinary excretion of plasma drug concentration is. तो यहाँ पे ये कह रहा है कि आपके जो, जो प्लाज्मा ड्रग्स, जितने भी आपके प्लाज्मा ड्रग्स हैं कि आपके जो प्लाज्मा के अंदर जो ड्रग्स आपके इंकॉर्पोरेट हो रहे हैं उनका रेट जो है आपके यूरिनरी एक्सक्रीशन में कितना होगा, वो किससे डिपेंड करता है, आपके क्लियरेंस से, हिपैटिक क्लियरेंस से, रीनल क्लियरेंस से, नॉन रीनल क्लियरेंस से। तो यहाँ पे आपका राइट आंसर क्या होगा, रीनल क्लियरेंस। तो रीनल क्लियरेंस मतलब जो आपकी किडनी जो है आपका क्लियरेंस यानी कि सबसे लास्ट में जब आपका यूरिन फॉर्मेशन होता है तो वह किससे होता है, आपकी किडनी के बाद प्यूरिफिकेशन के बाद हेपेटिक का मतलब लीवर होता है, ठीक है। तो लीवर के बाद क्या होता है, किडनी में चीज़ें पहुंचती है और जब वहां से चीज़ें फिल्टर हो जाती है तब उसके बाद जो है आपका जो है rate of urinary excretion to the drug plasma concentration वो आपका आप निकाल सकते हैं किससे, आपके रीनल क्लियरेंस के वैल्यू से, इसके रेशियो से, आपका rate of urinary excretion divided by plasma drug concentration, तो ये आपका रीनल क्लियरेंस से निकलेगा, ठीक है। अगला क्या कह रहा है, 127 नंबर क्वेश्चन ये कह रहा है the formulation that contain same therapeutical active ingredient and allied identical pharmacological effect are said to be. तो यहाँ पे आप क्या कहेंगे कि जो आपके एक्टिव इंग्रेडिएंट्स प्रेजेंट है, ठीक है, आपके जो कि फार्मास्यूटिकल इफेक्ट्स आपके सही एलाइट आइडेंटिकल फार्मास्यूटिकल इफेक्ट दिखा रहे हैं, तो उसको आप क्या कहेंगे, थेराप्यूटिकल इक्विवेलेंट कहेंगे, ठीक है। यहाँ पे अगला क्वेश्चन कह रहा है following is not used as measure of flow property of powder. तो किसको आप फ्लो प्रॉपर्टी ऑफ पाउडर नहीं कहेंगे, तो आप बल्क डेंसिटी को फ्लो प्रॉपर्टी ऑफ पाउडर में कंसिडर नहीं करेंगे, ठीक है। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, which equation is related to the air permeability method. तो यहाँ पे आपका कोजिनी कार्मेन इक्वेशन जो होता है वो आपका राइट आंसर होगा फॉर आपके एयर परमेबिलिटी मेथड के लिए, ठीक है। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, wetting agents has H L B value between, ठीक है। तो आपका जो हाइड्रोफिलिक और लाइपोफिलिक जो, अ, बायोमा जो रेशियो होता है उसके में आपका वेटिंग एजेंट्स जो होते हैं उनकी वैल्यू कितनी होगी आपकी, सेवन से नाइन जो होगी वो उसकी वैल्यू होगी, ठीक है। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है कि zeta potential is used in colloids to determine the stability of dispersion. जब उसको एक टेम्परेचर के अंदर रखा जाता है, अगर किसी भी कोलाइड्स को आपके जो भी ड्रग्स आप बनाने के लिए जो भी मटेरियल आप यूज़ कर रहे हैं वो कोलाइड्स कैसे एक टेम्परेचर पर रिएक्ट करते हैं, ठीक है, वो डिटरमाइन करता है क्या आपकी स्टेबिलिटी ऑफ डिस्पर्शन, यानी कि वो कैसा डिस्पर्स हो रहा है। तो यहाँ पे आपका जेटा पोटेंशियल क्या होता है, कोलाइड्स का जो डिस्पर्स, डिस्पर्शन के अंदर स्टेबिलिटी है उसको एनालाइज करता है, ठीक है। 132 नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है, which kind of drugs are absorb through endocytosis. तो कह रहा है एंडोसाइटोसिस मतलब कि जो सेल है वो उसको इनगल्फ कर ले रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे आपका राइट आंसर क्या होगा, मैक्रोमोलिक्यूल ड्रग्स और ड्रग्स एज ऑयली ड्रॉपलेट। तो इसको क्या कहते हैं, ये आपका एंडोसाइटोसिस की तरह आपका एब्जॉर्ब होता है, ठीक है। What is the driving force of pore convection transport. तो पोर कन्वेक्शन ट्रांसपोर्ट के लिए आपका कौन सा ड्राइविंग फोर्स है, तो वो आपका हाइड्रोस्टैटिक पोटेंशियल जो होता है वो रेस्पॉन्सिबल होता है फॉर कोर पोर कन्वेक्शन और ट्रांसपोर्ट। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, which of the following process is called as cell drinking. तो सेल ड्रिंकिंग की प्रोसेस को आप पिनोसाइटोसिस कहते हैं। फैगोसाइटोसिस का मतलब ये होता है कि जब दूसरे सेल क्या करते हैं उसको चारों तरफ से आपके जो एक मेम्ब्रेन फॉर्म होता है वो मेम्ब्रेन क्या करता है सामने पर्टिकुलर मटेरियल को इनगल्फ करता है, तो वो होता है फैगोसाइटोसिस। अगर आपके सेल के ड्रिंकिंग की बात की जाए तो वो आपका पिनोसाइटोसिस, यानी ईटिंग की अगर बात की जाए तो आपका फैगोसाइटोसिस है, सेल ड्रिंकिंग की बात की तो वो पिनोसाइटोसिस है। जैसे अमीबा का स्ट्रक्चर होता है तो बाकी क्या करता है कि बाहर की जो मेम्ब्रेन होते हैं वो पर्टिकुलर एक आपके जो फूड होता है उसको इनगल्फ करता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, which bond participate in drug receptor interaction. तो यहाँ पे क्या रहा है कि जो आपका ड्रग्स हो, जो भी आपके कैप्सूल्स हो गए या फिर आपके टैबलेट्स हो गए, उनका जो है एक रिसेप्टर के साथ इंटरेक्शन जो होता है उसमें कौन कौन से बॉन्ड जो होते हैं आपके रेस्पॉन्सिबल होते हैं। तो आयनिक बॉन्ड भी होता है, कोवेलेंट बॉन्ड भी होता है, हाइड्रोजन बॉन्ड भी होता है, यानी कि all of the above will be the right answer, ठीक है।
Next question, what is the equation of bioavailable fraction. तो आपका जो बायो अवेलेबल फ्रैक्शन है उसका इक्वेशन क्या होगा? तो यहाँ पे आपका राइट आंसर क्या होगा? Bioavailable dose upon the administrated dose. तो क्या होता है कि आपका जब आप कोई भी, अ, दवाई रेकमेंड करते हैं तो उसको जो है आपका किससे मेजर किया जाता है? आपके बायो अवेलेबल फ्रैक्शन से, यानी कि आपका बायो अवेलेबल डोज क्या है और एडमिनिस्ट्रेटेड डोज, यानी कि जो डोज आपको यूटिलाइज है, यानी कि आपको दिया जाना चाहिए, उसका जो रेशियो होता है वो आपका बायो अवेलेबल फ्रैक्शन होता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है? The minimum urinary sampling time of for calculating the various pharma pharmacokinetic parameter in compartment model using sigma minus method. यहाँ पे पूछ रहा है कि आपका the minimum urinary sampling time for the calculation of various pharmacokinetic parameters in compartment model using the sigma minus method, तो वो आपका 7 times biological half life of the drug. तो आपका जो भी आपका सिग्मा होता है या आपका minimum urine, minimum urinary sampling time होता है वो आपका 7 टाइम्स होता है biological life, biological half life of a drug के, ठीक है। अब आपका पूछ रहा है कि the metric equivalent value of 1 tablespoon is, यानी एक टी स्पून का जो आपका मैट्रिक इक्विवेलेंट वैल्यू है वो कितना होगा, तो वो होगा आपका राइट आंसर यहाँ पे 4 मिलीलीटर, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है which of the following statement is incorrect about UV filters using a sunscreen cosmetic. तो ये कह रहा है कि जो हम लोग जितने भी सनस्क्रीन कॉस्मेटिक लेते हैं, ठीक है, तो हम उसमें आपने देखा होगा यूवी 50, यूवी 30 ऐसे करके सनस्क्रीन लेते हैं, ठीक है। यहाँ पे पूछ रहा है कि कौन सा आपका इनकरेक्ट है, तो यहाँ पे आपका दिया हुआ है कि the they absorb UV radiation, they scatter UV radiation, they may be organic और इनऑर्गेनिक। तो यहाँ पे जो आपका आंसर होगा वो नन ऑफ these होगा, यानी कि इसमें से जो सभी कुछ जो है आपका सही है, यानी कि कोई भी इनकरेक्ट नहीं है इसमें से, ठीक है। तो यहाँ पे अगला क्वेश्चन क्या है, which property of the material change upon the polymorphic conversion. तो यहाँ पे बोल रहा है कि एक मटेरियल का जो पॉलीमॉर्फिक कन्वर्जन होता है वो किसके बेस पे होता है, तो वेटेबिलिटी, क्रिस्टल शेप, कंप्रेसिबिलिटी, ये सारे फैक्टर्स होते हैं वो इंपॉर्टेंट होते हैं किसी भी मटेरियल के पॉलीमॉर्फिक कन्वर्जन के लिए, ठीक है। अगला क्या है, any material that is inserted in a cap to make a seal between the closure and the container is termed as, ठीक है। जब भी आपका एक कोई कैप बनाया जाता है, कैप क्यों बनाया जाता है कि उसके अंदर एयर मॉलिक्यूल्स एंटर ना करे और आपका जो कंपोनेंट है वो खराब ना हो, तो उसके लिए क्या होता है कि एक आपका मटेरियल यूज़ किया जाता है जिसके आपके क्लोजर और कंटेनर के अंदर, उसको आप क्या कहते हैं, उसको कहते हैं आप क्लोजर लाइनर। क्लोजर लाइनर क्या होगा, बिल्कुल उसको जो है एयर टाइट करता है, बिल्कुल कोई भी मॉलिक्यूल जो है उससे पास नहीं कर सकते इसके लिए, ठीक। अगला क्या कह रहा है, मटेरियल और device use to provide double impression on the tablet surface is, तो यहाँ पे आपका राइट आंसर होगा एंटी ट्यूनरी डिवाइस, ठीक है। एंटी टर्निंग, आपका जो anti turning sorry anti turning device जो होता है वो आपका यूज किया जाता है to prevent double impression on the tablet surface. अगर आपका जो टैबलेट जो बनाया जाता है, जितने भी टैबलेट्स आपके बनाए जाते हैं उनको जो है एंटी टर्निंग डिवाइस से क्या होता है, आप उसको पास ऑन किया जाता है ताकि क्या वो उसके अंदर आपका डबल इंप्रेशन जो है ना पड़े उसके सरफेस के ऊपर, ठीक है। 143 नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है, according to USP how much excess mobile liquid is to be filled in 5 ml injection single dose so as to withdraw accurately labelled liquid. तो यहाँ क्या है, जो आपके इंजेक्शंस होते हैं, ठीक है, आपके 5 ml इंजेक्शन के अंदर आपको ये बताना है कि कितना आपको एक्सेस लिक्विड जो है वो आपको फिल करना होगा ताकि आपको सही अमाउंट में जो है आपका जो ड्रग्स है वो इंजेक्ट किया। आपने देखा होगा जब भी आपको इंजेक्शन लगाई है थोड़ी लिक्विड जो है वो बाहर निकाल दी जाती है ना, ताकि जो एयर है वो पास ऑफ कर जाए। तो उसके लिए क्या होता है, आपका 0.3 जो होता है एमएल वो एक्स्ट्रा आपका जो है मोबाइल लिक्विड जो है वो डाला जाता है ताकि आपको जो है एक्यूरेटली जितना आपको लिक्विड आपको अंदर डाल आपको इंजेक्ट करना है वो आपका मिल सके, ठीक है। तो राइट आंसर क्या होगा, 0.3 ml। अगला कह रहा है कि आपका gastric empty of the hot meal will be, तो जो आपका कह रहा है कि आपका gastric empty of hot meal will be slower, ठीक है। हॉट मील के अंदर जो आपका गैस्ट्रिक एम्प्टिंग होगा वो आपका धीरे होगा, ठीक है। 145 नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है, पीक प्लाज्मा कंसंट्रेशन जो आपका सी मैक्स होता है, जो मैंने आपको पहले ही बताया था कि एक प्लाज्मा के अंदर क्या कंसंट्रेशन प्रेजेंट है उसको आप सी मैक्स कहते हैं, A of a drugs is achieved when, तो ये आपका तब होता है जब आपका एब्जॉर्प्शन रेट जो होता है वो इक्वल होता है एलिमिनेशन रेट का। फिर से वापस वही क्वेश्चन देखिए आपका रिपीट कर दिया गया है, ठीक है। पहले वो आपके एक फॉर्मूला बेस में पूछ लिया था और यहाँ पे आपको डायरेक्टली पूछ लिया गया है, ठीक है। Interface do not exist between और इज नॉट पॉसिबल बिटवीन, बिल्कुल सही बात है, गैस गैस के बीच में कोई भी इंटरेक्शन नहीं होता है क्योंकि उनके बॉन्ड जो होते हैं उनके बीच में बहुत ही कम इंटरेक्शन फोर्स होता है। मिनिमल इंटरेक्शन फोर्स जो होता है वो कितना किसके अंदर होता है, आपके गैस मॉलिक्यूल्स के अंदर, उसके बाद आपके लिक्विड और सबसे कम आपके सॉलिड के अंदर, ठीक है। तो गैस और लिक्विड में भी आपका इंटरेक्शन हो सकता है, लिक्विड लिक्विड में हो सकता है, सॉलिड लिक्विड में हो सकता है, लेकिन आपका जो गैस गैस के बीच में आपस में कोई भी इंटरेक्शन नहीं होता है। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, द जीआईटी यानी कि गैस्ट्रो इंटेस्टाइनल एब्जॉर्बेशन जो होता है आपका of riboflavin is more if it is taken, यानी कि जो आपका राइबोफ्लेविन यानी कि जो आपका बी टू होता है, यानी कि जो आपका विटामिन बी है उसका जो है इंटेक कब होगा सबसे ज़्यादा, जब आप उसको आफ्टर मील यानी कि खाने के बाद वो विटामिन कंज्यूम करते हैं तो। In which form ampicillin is absorbed quickly, तो जो आपका एम्पीसिलिन है वो आपके एनहाइड्रस फॉर्म में सबसे ज़्यादा एब्जॉर्ब होता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन पूछ रहा है helium pycnometer is use to determine, तो जो आपकी ट्रू डेंसिटी होती है उसको डिटरमाइन करने के लिए आप हीलियम पिक्नोमीटर का यूज करते हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन पूछ रहा है which sugar is more sweet, sucrose, dextrose, invert sugar, तो बिल्कुल सही बात है, आपका इन्वर्ट शुगर जो होगा वो सबसे ज़्यादा स्वीट है इन सबके कंपेयर में, ठीक है। अगला क्वेश्चन क्या है आपका, in paper chromatography when the movement of mobile phase is in outward from a central spot the development is called. तो यहाँ पे आपसे ये पूछ रहा है कि जब आपका पेपर क्रोमेटोग्राफी की जाती है तो उसमें जो मोबाइल फेज होता है जो आउटवर्ड से अंदर की तरफ जाता है वो किस तरीके से होता है, तो वो अकर्स बाय रेडियल मेथड, तो आपका रेडियल डेवलपमेंट होता है।
तो अगला पूछ रहा है आपका कास्ट रेस्ट कैम्फर मेथड जो होता है वो क्या डिटरमाइन करता है? तो रेस्ट कंफर्ट कैम्फर जो होता है, जो मेनली कैम्फर के आपकी सॉल्युबिलिटी को डिफाइन करता है, और जो ये आपका एक मॉलिकुलर वेट जो आपका रेस्ट कैम्फर है वो पर्टिकुलरली क्या आपके एक कंपोनेंट एक ड्रग के मॉलिकुलर वेट पे को टेस्ट करने के लिए रेस्ट कैम्फर मेथड जो होता है वो आपका टेस्ट किया जाता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन क्या पूछ रहा है आपका, एंट्रोपी चेंज डिपेंड्स अपॉन, जो किसी भी आपके सबस्ट्रेटम हो गया या फिर किसी भी कंपोनेंट का जो एंट्रोपी होता है वो उसका चेंज जो मेनली आपका आपके हीट ट्रांसफर में, यानी कि आपके जो हीट या टेम्परेचर उसके अंदर प्रेजेंट है वो आपका डिसाइड करता है एंट्रोपी, ठीक है। अगला पूछ रहा है which of the following indicates the total heat of a substance. तो एक हीट जो एक पर्टिकुलर सब्सटेंस के अंदर जो टोटल हीट है उसको आप वो किससे आपको पता लगता है, तो आपका इंथैल्पी जो होता है एक प्रेशर, एक पर्टिकुलर प्रेशर के थर्मोडायनेमिक इक्विलिब्रियम के अंदर जो आपका एक हीट, जो टोटल हीट एक सब्सटेंस के अंदर इन वेरियस कंडीशंस प्रेजेंट होता है उसको आप कहते हैं इंथैल्पी। ये इंडिकेट करता है क्या आपका total heat of a substance. अगला कह रहा है refractive index of water is, तो वो होगा 1.33, ठीक है। अगर आपकी एक रेडिएशन जो है, एक जो लाइट की रेडिएशन होती है वो आपके एटमॉस्फेयर एयर से वाटर के अंदर आ रही है, तो दोनों के अंदर का जो है रिफ्रैक्टिव इंडेक्स दोनों का, का जो आपका कंसंट्रेशन जो दोनों का, जो दो डिफरेंट आपके जो एक तरह का मीडियम होता है, और दोनों मीडियम में आने के बाद वो क्या होता है उसको थोड़ा सा वो डी ऑल्टर होती है, एक तरह डी, आपका डिफ्लेक्टेड कर देता है, वही होता है आपका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स। तो उसमें आपका एयर के अंदर उसका refractive index divided by the refractive index in water, वो क्या होता है आपका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ऑफ वाटर। तो यहाँ पे हम देखेंगे कि आपका राइट आंसर क्या होगा, 1.33 will be the right answer कि refractive index of water is 1.33। 156 number question क्या है, the system that forms maximum boiling azeotrope is. तो मैक्सिमम बॉइलिंग एजोट्रॉप जो होता है वो आपका एसीटोन एंड क्लोरोफॉर्म से बनता है, ठीक है। Which of the following is not employed as an electrolyte in salt bridge used to connect two half cells of a electrochemical cells? एक इलेक्ट्रोकेमिकल सेल्स के तौर पे आप क्या है किसको एक सॉल्ट ब्रिज की तरह यूज नहीं कर सकते, तो आपका H two S O four जो होता है सल्फ्यूरिक एसिड, उसको यूज नहीं किया जाता है, ठीक है। अगला पूछ रहा है which among the following salt solution is basic in nature. तो इसमें से कौन सा आपका सॉल्ट सोल्यूशन जो है वो बेसिक नेचर में है, तो आपका राइट आंसर होगा सोडियम एसीटेट, ठीक।
159 नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है, an increase in the concentration of reactants of a reaction leads to change in. तो आपके किसी भी रिएक्टेंट्स का कंसंट्रेशन के अंदर जो चेंज आता है वो किस पे आपका डिपेंड करता है, यानी कि जब भी आपका रिएक्शन हो रहा है तो उसके पहले उनके रिएक्टेंट्स का कंसंट्रेशन कुछ और रहा होगा, रिएक्शन के बाद कुछ और होगा, तो वो आपका कोलिजन फ्रिक्वेंसी के ऊपर डिपेंड करता है। Inter atomic distance is maximum in, तो जो आपका इंटर एटॉमिक डिस्टेंस होगा वो सबसे ज़्यादा स्ट्रीम के अंदर होगा, क्योंकि देखिए जो आपका वाटर है वो आपका लिक्विड स्टेज में होगा, आइस जो है आपका सॉलिड स्टेज, लेकिन स्टीम जो होता है वो आपके फॉग या एयर स्पेस में होता है। जब मैंने आपको पहले ही बताया था कि इंटरफेसेस किसमें, गैस गैस में इंटरफेसेस कम होते हैं, इसलिए आपका जो इंटर एटॉमिक डिस्टेंस भी होगा, यानी एक दूसरे जो एटॉमिक डिस्टेंस होगा वो भी सबसे ज़्यादा किसके अंदर, आपके स्टीम के अंदर पाया जाएगा, ठीक है। 161 नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है कि नाइट्रोजन लिक्विफाइज एट, तो आपका minus one ninety degree, one ninety six degree Celsius जो क्रायो प्रिजर्वेशन आप करते हैं तो वो आप लिक्विड नाइट्रोजन के अंदर ही तो करते हैं। तो आपका लिक्विड नाइट्रोजन कब आपका क्रिएट होता है, जब आप नाइट्रोजन को कितना minus one ninety six degree Celsius पर रखते हैं, और ये आपका यूज होता है किसके लिए, आपका क्रायो प्रिजर्वेशन के लिए। तो यहाँ पे पूछ रहा है कि इनमें से कौन सा एक सेकेंडरी सेल है, which of the following is a secondary cell. तो here will be lead storage battery is a secondary storage cell, और इसके अंदर आप क्या सल्फ्यूरिक एसिड यानी एच टू एस ओ फोर का यूज करते हैं, ठीक है। The value of Henry's laws constant is, तो यहाँ पे ये कह रहा है कि आपका गैस का, गैस के लिए आपका greater for gas with lower solubility, यानी गैस जो होता है उसका हेनरीज लॉस कांस्टेंट जो होगा वो ज्यादा होगा विथ लो सॉल्युबिलिटी, ठीक। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है आपके लिए कि हकल रूल is related to, तो जितने भी आपके ड्रग्स होते हैं या जितने भी आपके केमिकल्स होते हैं, ठीक है, उनकी जो एरोमेटिक प्रॉपर्टी है उसको टेस्ट करने के लिए आपका हकल्स रूल जो होता है वो लगाया जाता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, which of the following can have meso structure, तो आपका मीजो स्ट्रक्चर किसके अंदर प्रेजेंट होगा, आपके टार्टरिक एसिड के अंदर प्रेजेंट होगा, ठीक। Which of the following has a bridge ring system, तो आपका नॉन बोरानिन के अंदर आपका ब्रिज रिंग स्ट्रक्चर जो होता है वो प्रेजेंट होता है। अगर हम स्टार्च की बात करें तो जो आपका स्टार्च है वो आपका किससे बना होता है, starch is made up of amylose and amylopectin. तो आपका 167 नंबर क्वेश्चन का आंसर क्या होगा, अमाइलोज एंड अमाइलोपेक्टिन, इनका जब एक साथ का कॉम्बिनेशन होता है तो स्टार्च का फॉर्मेशन होता है, ठीक है।
अगला हम क्या कह रहे हैं कि which of the following is an aromatic amino acid. तो आपका ट्रायोसिन जो होता है ये एक तरह का आपका नॉन एसेंशियल अमाइनो एसिड है जो कि आपका किससे बना होता है, फिनाइल एलानिन से बना हुआ होता है। तो एक तरह का आपका नॉन एसेंशियल अमाइनो एसिड है जो कि है एक एरोमेटिक अमाइनो एसिड, ठीक है। 169 नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है, which of the following is a peptide hormone. तो इसमें से पूछा कि कौन सा आपका एक पेप्टाइड हार्मोन है, तो राइट आंसर होगा oxytocin is a peptide hormone. What cause denaturation of a protein. आपके प्रोटीन का डिनेचुरेशन जो होता है वो किसकी वजह से होता है, तो आपका जब टेम्परेचर इंक्रीज होता है, यूवी लाइट से एक्सपोजर होता है, addition of acid, so all these features are responsible for denaturation of protein. यानी एक प्रोटीन को ब्रेक डाउन करना अमाइनो एसिड के लिए, उसके लिए increase temperature, addition of acid, exposure to UV lights, all these factors are responsible, ठीक है। 171 नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है, which of the following is correct statement about the aromatic hydrocarbons. जितने भी आपके एरोमेटिक हाइड्रोकार्बन्स होते हैं उनके बारे में कौन सा स्टेटमेंट जो है वो सही है, तो उनके अंदर ये कह रहा है कि they have sigma and delocalised pi bonds. तो उनके स्ट्रक्चर के अंदर आपका सिग्मा होता है और डीलोकलाइज्ड पाई बॉन्ड्स प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। Benzoic acid react with concentrated H N O three and concentrated H two S O four to give. तो अब जब आपका बेंजोइक एसिड जो होता है वो आपका एच एन ओ थ्री और एच टू एस ओ फोर के साथ आपका रिएक्ट करता है तो एम नाइट्रोबेंजीन बेंजोइक एसिड जो होता है वो आपका देता है, ठीक है। नाइट्रिक एसिड या फिर सल्फ्यूरिक एसिड के साथ जब आपका बेंजोइक एसिड रिएक्ट करेगा तो वो आपका एम नाइट्रोबेंजोइक एसिड आपको देगा एज अ प्रोडक्ट, ठीक है। अगला क्वेश्चन क्या पूछ रहा है, When a maximum of sodium benzoate and soda lime is heated, the major product is obtained. ठीक है, जब आप सोडियम बेंजोएट और सोडा लाइम को एक साथ हीट करते हैं तो रिएक्शन में आपको प्रोडक्ट क्या, एक बेंजीन जो है एज अ प्रोडक्ट अचीव होता है, ठीक है। अगला क्या क्वेश्चन पूछ रहा है, separation of enantiomeric, uh, enantiomeric carboxyl acid can be achieved by reaction with. तो आपका मॉर्फिन के साथ जब आप उसको रिएक्ट करेंगे कितने भी, किसी भी इनांशियोमेरिक कार्बोक्सिल को, तो उससे क्या होता है वो दोनों सेपरेट हो जाते हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन पूछ रहा है which of the following is an ester. तो एस्टर क्या होता है, जब भी कोई भी कंपोनेंट क्या होता है ओ एच बॉन्ड फॉर्म कर लेता है, ठीक है, बाय रिमूवल ऑफ क्या बोलते हैं वाटर, ठीक है, तो वो आपका एस्टर होता है। तो यहाँ पे आपका राइट आंसर क्या होगा, acetyl salicylic acid, benzo, benzocaine, cocaine, ठीक है। तो ये सारे क्या है, एक तरह के एस्टर्स होते हैं, ठीक है।
कोकेन हो गया, बेंजोकेन हो गया, या फिर एसिटाइल सैलिसाइलिक एसिड, ये सारे एक तरह के एस्टर्स हैं, ठीक है। यहाँ पे पूछ रहा है कि which of the following is a is not a sedating antihistamine. Sedative antihistamines क्या होता है, जो आपके जो एलर्जिक रिएक्शंस होते हैं, आपके सेंट्रल नर्वस सिस्टम के अंदर जो पेनिट्रेशन हो जाती है, तो उसके लिए क्या बोलते हैं आपको एंटीहिस्टामिन ड्रग्स जो है तो वो दिए जाते हैं। तो आपका चाहे लिवोसिट्राजिन हो गया, फेक्सोफेनाडाइन हो गया, लोराटिडाइन हो गया, ये सारे आपके नॉन सेडेटिव सेडेटिंग एंटीहिस्टामिन है। लेकिन आपका फिने फेनिरामाइन जो होता है वो आपका नॉन सेडेटिव एंटीहिस्टामिन नहीं है, ठीक है। अगला पूछ रहा है कि क्या बोलते हैं, which of the following are hematis hematinic. Hematinic मतलब क्या होता है, हेमेटिक मतलब जिसके अंदर आयरन प्रेजेंट है, तो वो क्या होगा आपका फोलिक एसिड होता है, जो बी नाइन होता है आपका folic acid. Calcium gluconate, ascorbic acid, magnesium oxide, तो आपका हेमेटिनिक जो होगा वो आपका फोलिक एसिड होगा, क्योंकि इसके अंदर आपके आयन जो होते हैं प्रेजेंट होते हैं। And folic acid is very much important for your blood, ठीक है, आपके ब्लड के अंदर आपका फोलिक एसिड होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, ठीक है। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, 179 नंबर क्वेश्चन के बारे में अगर बात करें तो which of the following is both an acidifying as well as an expectorant, ठीक है, क्या आपका एसिडिफाइंग एजेंट है और एक्सपेक्टोरेंट भी है, तो आपका राइट आंसर क्या होगा, ammonium chloride will be the right answer. Next question, which of the following is a synthetic antibiotic. तो इनमें से कौन सा आपका एक सिंथेटिक एंटीबायोटिक है, तो आपका राइट आंसर होगा क्लोरामफेनिकॉल, ठीक है, will be the synthetic antibiotic. 180 number question क्या कह रहा है, which of the following is not used topically. तो आपका टॉपिकली कौन सा चीज, कौन सा आपका जो केमिकल है वो यूज नहीं किया जाता है, वो आपका सल्फी सल्फा डायाजीन जो होता है वो आप यूज नहीं कर सकते, ठीक। Which of the following is an anti metabolite, so five fluorouracil जो होता है वो आपका एंटी मेटाबोलाइट प्रॉपर्टी रखता है। Talking to the next question, which of the following is the first line anti tuber tubercular agent. तो आपका यहाँ पे राइट आंसर होगा आइसोनियाजिड, आइसोनियाजिड जो होगा वो आपका एंटी ट्यूबरकुलर एजेंट होगा, ठीक है। Which of the following is a tetracycline prodrug. तो आपको जो टेट्रासाइक्लिन प्रोड्रग होता है इसमें से कौन है, तो यहाँ पे आपका राइट आंसर होगा रो लिटरेसी <coughs> रोली टेट्रासाइक्लिन, ठीक है। रोली टेट्रासाइक्लिन जो होता है वो आपका टेट्रासाइक्लिन प्रो ड्रग होता है, ठीक है। ग्रे बेबी सिंड्रोम जो होता है is an adverse effect of, जो आपका ग्रे बेबी सिंड्रोम प्रॉब्लम होती है वो किसके एडवर्स इफेक्ट से होती है, तो आपका क्लोराएम्फिनॉल एम्फेनिकॉल जो होता है वो ज़्यादा अमाउंट में प्रेजेंट होता है, जिसकी वजह से आपका ग्रे बेबी सिंड्रोम जो होता है वो कॉज होता है। Which of the following action is due to the prostaglandin, तो आपका प्रोस्टाग्लैंडिन की वजह से आपका कौन से एक्शंस होते हैं, तो आपका वैसोडाइलेशन, ठीक है, आपका यूरिनेशन के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो वैसोडाइलेशन जो होता है वो आपका डिपेंड करता है प्रोस्टाग्लैंडिन के फंक्शन के वजह से, ठीक है। तो जो आपका डायबिटीज़ मेलाइटिस होता है, जो इसमें आपका वैसोप्रेसिन हार्मोन जो होता है वो निकल रहा होता है, ठीक है। तो वैसोडाइलेशन जो होता है वो आपका उसका एक्शन जो है आपका प्रोस्टाग्लैंडिन की वजह से होता है, ठीक है। 186 नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है, nystatin belongs to which of the following, which class of the anti fungal agent. तो आपका नाइस्टेटिन जो होता है वो आपका polyene class of anti fungal agent से आपका बिलोंग करता है। 187 नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है, accuracy of analytical method is expressed in terms of, तो जो आपके एक्सप्रेस जो एक्यूरेसी होती है वो आपके मेजर किससे की जाती है, रिलेटिव एरर मेथड से आपके जो है उसको एक्सप्रेस किया जाता है, ठीक है। 188 नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है, in titration the weak acid by the strong base which of the following indicator would be the best. तो आपको पता होगा कि जब आपने टाइट्रेशन के एक्सपेरिमेंट किए होंगे केमिस्ट्री लैब में, तो आपको पता होगा फिनोप्थलीन का आपका यूज़ किया जाता है, वो बिल्कुल लाइट आपका पिंकिश कलर जो है वो देता है, ठीक है। तो यहाँ पे आपका राइट आंसर होगा phenolphthalein will be the right answer. Acid present in lemon, orange and grapes, तो आपको पता है कि जो आपके सिट्रस फ्रूट्स होते हैं उसके अंदर आपकी सिट्रिक एसिड जो होती है वो प्रेजेंट होती है। टैमरिंड की बात करें तो टार्टेरिक एसिड प्रेजेंट है, मिल्क के अंदर आपकी एसिडिक आपका लैक्टिक एसिड और विनेगर के अंदर आपकी एसिडिक एसिड जो होती है वो प्रेजेंट होती है। 190 नंबर क्वेश्चन की बात किया जाए तो क्या पूछ रहा है, which of the following techniques are based on the scattering of radiation. तो स्कैटरिंग ऑफ रेडिएशन के ऊपर से आपकी कौन कौन सी टेक्निक जो होती है वो आपके डिपेंड करती हैं। तो आपका राइट आंसर होगा टर्बिमेट्री एंड निफेलोमेट्री जो होता है वो आपका डिपेंड करता है स्कैटरिंग ऑफ रेडिएशन के ऊपर, ठीक है। आपके जो आपने होगा सिटी स्कैन देखा होगा, एमआरआई वगैरह देखा होगा, ठीक है। तो ये सारी जो होती है आपके स्कैटरिंग ऑफ रेडिएशन मेथड से आपके किया जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे आपका राइट आंसर होगा बोथ ए एंड सी, ठीक है। तो both A and C will be the right answer.
191 नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है, oxidising power of K M N O three, K M N O four is maximum in. तो आपका जो के एम एन ओ फोर है वो भी एक तरह से आपका क्या है, एक तरह से आपका इंडिकेटर होता है। तो ये आपका ऑक्सीडाइजिंग पावर एक तरह से कैटलिस्ट के तौर पे इसका यूज़ किया जाता है। तो इसकी पावर जो है तो किसी, किसी भी अगर केमिकल रिएक्शन में आप के M N O four apply करते हैं तो आपको जो एसिडिक कंडीशंस है उसके अंदर इसकी ऑक्सीडाइजिंग पावर जो होती है सबसे ज़्यादा होती है, ठीक है। 192 नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है, the iodometric titration is the, the indicator used is. तो यहाँ पे बोल रहा है कि आपका आयोडोमेट्रिक टाइट्रेशन के अंदर आपका कौन सा इंडिकेटर जो है वो यूज किया जाता है। तो यहाँ आपका राइट आंसर होगा स्टार्च सोल्यूशन, ठीक है, starch solution will be the right answer. Which of the following dyes is used as an indicator in the precipitation of precipitation titration? तो प्रेसिपिटेशन टाइट्रेशन के अंदर आप कौन सी डाई को एज एन इंडिकेटर आप यूज करते हैं, तो आपका राइट आंसर होगा आपका फ्लूरोरेसिन, आपका जो आपका फ्लो फ्लूरोरेसिन्स जो होता है उसको आप यूज करते हैं as an indicator in the precipitation titration. 194th number question, which of the following is used as an masking agent in the complexometric titration? So here the right answer will be ascorbic acid. Vacuum UV lies between, जो आपका जो रेंज होता है वैक्यूम यूवी का वो किसके बीच में आपका लाई करता है, तो 10 टू 200 नैनोमीटर्स के अंदर आपका लाई करता है, ठीक है। 196 नंबर क्वेश्चन की अगर बात की जाए तो क्या कह रहा है, which of the following factor affects the vibrational stretching frequency of the diatomic molecules. तो आपके डाई एटॉमिक मॉलिक्यूल्स के जो आपका स्ट्रेचिंग फ्रिक्वेंसी होती है उसको इफेक्ट क्या करता है, आपके फोर्स कांस्टेंट जो होते हैं उसको इफेक्ट करते हैं। तो right answer will be force constant. 197 number question क्या कह रहा है आपका, signal splitting in the NMR यानी कि न्यूक्लियर मैग्नेटिक रेडिएशंस के अंदर आपका क्या कह रहा है कि आपका अराइजेस फ्रॉम, तो ये आपका स्पिन स्पिन कपलिंग के, के वजह से आपका क्या होता है, सिग्नल स्प्लिटिंग होता है आपका न्यूक्लियर मैग्नेटिक रेडिएशंस के अंदर। The nuclear does not give NMR signal is, तो कौन सा न्यूक्लियस आपका एनएमआर सिग्नल नहीं देता है, तो आपका 11B जो है आपका एनएमआर सिग्नल नहीं देता है। Which of the following is not a chromophore, तो आपका हाइड्रोक्सिल जो होता है वो एक क्रोमोफोर नहीं है। Phenols can quantitatively be determined by, जो आपका फिनॉल्स होते हैं उनको आप क्वांटिटेटिवली आप बोरोमेट्री से आप इसको डिटरमाइन कर सकते हैं। तो अकॉर्डिंग टू डब्ल्यू एच ओ, जो आपका वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन है, आपका क्वालिटी कंट्रोल जो होता है, या क्वालिटी कंट्रोल है वो किसका आपका पार्ट है, तो आपका गुड मैन्युफैक्चरिंग प्रैक्टिस का एक पार्ट होता है आपका quality control according to the World Health Organization. ठीक, 202 में क्या पूछ रहा है आपका अगला क्वेश्चन कि मिल्क ऑफ मैग्नीशिया क्या है, तो मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड को ही आप मिल्क ऑफ मैग्नीशिया कहते हैं। ठीक है, which of the following is a triose, तो यहाँ पे आपको पूछ रहा है कि इनमें से क्या एक ट्रायोस है, तो ग्लिसरल्डिहाइड आर द ट्रायोस। ठीक है, अगला पूछ रहा है the catalyst use in Friedel Crafts alkylation in benzene is, तो आपका एल्यूमिनियम क्लोराइड जो होता है वो यूज किया जाता है in the Friedel Craft alkylation of benzene. In the Biuret test confirms the present of, तो आपका जो ब्यूरेट टेस्ट होता है वो आपका पेप्टाइड बॉन्ड्स का जो प्रेजेंस होता है उसको टेस्ट करता है। ठीक है, 206 की बात की जाए तो urinary elimination of a basic drug is enhanced by adjusting, तो आपका जो यूरिनरी एलिमिनेशन यानी कि जब आपके यूरिन से आपके ड्रग्स जो वो बाहर ना आए, कि वाटर जब आप यूरिनेशन के थ्रू आपके ड्रग्स बाहर ना जाए, उसको क्या कर सकते हैं, उसको आप एडजस्ट कर सकते हैं by urinary pH to more acidic. ठीक है, तो आपका आपके जो बेसिक ड्रग्स हैं उनको आप एडजस्ट कर सकते हैं कि आपका यूरिनरी ड्रग का जो पीएच है उसको मोर एसिडिक कर सकते हैं, टू मोर एसिडिक। इससे आप क्या कर सकते हैं, urinary elimination of basic drugs को जो है आप एनहांस कर सकते हैं। ठीक है, अगला क्या अगला क्या पूछ रहा है, the post ganglionic sympathetic neurotransmitter release in sweat gland is, the post ganglionic sympathetic neurotransmitter release in sweat gland is, वो क्या होगा आपका acetylcholine will be the right answer. 208 में क्या पूछ रहा है, the shortest acting cholinesterase inhibitor is, so यहाँ पे आपका राइट आंसर होगा एड्रोफोनम, एड्रोफोनियम, तो edrophonium will be the right answer. ठीक है, 208 में क्या पूछ रहा है, which is correct sequence, which is correct sequence of stage of general anaesthesia. तो आपका जो जनरल एनेस्थीसिया होता है, जब आपको कभी भी ऑपरेशन वगैरह के जाता है तो आपका वो पर्टिकुलर लोकेशन पे आपको इंजेक्शन दिया जाता है ताकि आपको पेन जो है वो ना महसूस हो सके। तो यहाँ पे दिया जा रहा है आपको कौन कौन से स्टेज में आपका दिया जाता है। तो यहाँ पे आपका राइट आंसर होगा वन एनाल्जेसिया, सेकंड आपका क्या होता है एक्साइटमेंट एंड डेलिरियम, फिर आपका होता है सर्जिकल एनेस्थीसिया और फाइनली आपका मेडुलरी पैरालिसिस। ठीक है, तो आपका ये वेरियस स्टेजेस होते हैं जिसके अंदर आपका क्या किया जाता है। राइट आंसर भी R P Q and S. ठीक है, तो इस स्टेज में आपका जो है आपका जनरल एनेस्थीसिया जो है वो दिया जाता है, अ, पेशेंट्स के अंदर। ठीक है, digitalis therapy is contradicted in the presence of, तो जो आपका डिजिटल, डिजिटलिस थेरेपी जो होता है वो आपका हाइपोकैलेमिया, हाइपो, हाइपोथायरॉयडिज्म, माइकोकार्डियाटिस, इन सभी में आपका जो है डिजिटल थेरेपी जो होता है वो दी जाती है। ठीक है, अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, which of the following statement about the amiloride are correct except. So आपके सारे स्टेटमेंट्स जो है वो करेक्ट है other than it enhance the N A plus reabsorption. तो ये एन ए प्लस रीअब्जॉर्प्शन जो होता है वो नहीं करता है। Next question is among the following drugs which is a long last acting beta 2 against agonist used in asthma. तो आपका एस्थमा के अंदर कौन सा ड्रग आपका यूज किया जाता है, आपका सैल्मेटेरॉल जो है वो यूज किया जाता है। Prolactin released by inhibiting the prolactin release inhibitory hormone is, जो आपका प्रोलैक्टिन का रिलीज जो है वो आप कब आप कैसे इनहिबिट कर सकते हैं, बाय यूजिंग डोपामाइन। डोपामाइन का अगर आप इंजेक्शन देते हैं तो प्रोलैक्टिन का जो रिलीज है वो आपका रुक जाता है। ठीक है, prolonged use of proton pump inhibits the inhibitor inhibits the absorption of which vitamin. अगर ज़्यादा टाइम तक आपका प्रोलॉन्ग प्रोटॉन पंप इनहिबिटर अगर आप यूज़ करते हैं तो विटामिन बी ट्वेल्व जो होता है, कोबालामाइन जो होता है आपका, उसका जो है एब्जॉर्प्शन रुक जाता है बॉडी के अंदर। ठीक है, पर्निशियस एनीमिया कॉज होती है अगर विटामिन बी ट्वेल्व आपके बॉडी में कम हो तो। ठीक है, अगला क्या कह रहा है, peripheral neuropathy is cause due to deficiency of.
आपका पेरिफेरल न्यूरोपैथी जो होता है वो आपका किसकी वजह से कॉज होता है? तो आपका पेरिफेरल न्यूरो न्यूरोपैथी जो होता है वो कॉज होता है due to the decrease of vitamin B six and vitamin E, ठीक है। विटामिन बी सिक्स और विटामिन ई की कमी की वजह से क्या होता है कि पेरिफेरल न्यूरोपैथी जो होता है वो कॉज होता है, ठीक है। Next question is which of the following is a copper chelator. तो इसमें पूछ रहा है कि इनमें से कौन सा एक कॉपर चिलेटर है, ठीक है। तो आपका राइट आंसर क्या होगा? आपका डी पेनिसिलामाइन जो होता है वो आपका कॉपर चिलेटर होता है, ठीक है। All the following drugs are immunostimulants except. तो सारे इनमें से जो ड्रग्स हैं सारे आपके इम्यूनोस्टिमुलेंट्स हैं, यानी कि आपके इम्यून सिस्टम को आपका बूस्ट करते हैं। कौन सा नहीं है ये पूछ रहा है, तो आपका ल्यूरोप्लोराइड ल्यूप्रोलाइड जो होता है वो आपका इम्यूनोस्टिमुलेंट ड्रग नहीं है, ठीक है। Next is theophylline is not a first choice of drug in asthma because. तो आपका थियोफाइलिन है उसको आप एज एस्थमा ड्रग क्यों नहीं चूज करते हैं, उसका रीजन क्या है? It has narrow therapeutic window, has been propensity to drug interaction, it cause arrhythmia. तो आपका राइट आंसर होगा सारे, इन सारे रीजंस की वजह से आप क्या थियोफाइलिन को आप यूज नहीं कर सकते as a drug in asthma. Next we'll talk about all the following conditions are contraindicate to corticos, corticosteroid therapy except. तो सारे कौन जो कंडीशंस है वो आपके कॉर्टिकोस्टेरॉइड थेरेपी के अंदर आपके आते हैं एक्सेप्ट। तो यहाँ पे पूछ रहा है आपका शॉक्स जो होते हैं वो आपके कॉर्टिकोस्टेरॉइड थेरेपीज के अंदर नहीं आते, ठीक है। आपका diabetes mellitus, peptic ulcers, osteoporosis, ये सारे इसके अंदर आते हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन क्या पूछ रहा है, which of the following is not a type of adaptation. तो किस कौन सा एक टाइप ऑफ एडेप्शन नहीं है, तो आपका एपो एपोप्टोसिस जो होता है it is not a type of adaptation. Next we'll talk about the effect of vasodilation is found in. तो आपको जो वैसोडाइलेशन का जो प्रोसेस होता है वो आपका हिस्टामिन के अंदर आपको देखने को मिलता है, ठीक है।
ल्यूकोसाइटोसिस रेफर्स टू, तो आपको पता है आपको ल्यूकोसाइट्स किसको बोलते हैं, आपके व्हाइट ब्लड सेल्स को बोला जाता है। और जब व्हाइट ब्लड सेल्स की जो होता है ज़्यादा अमाउंट में आपके अंदर व्हाइट ब्लड सेल्स जो होते हैं वो फॉर्म होने लगते हैं, तो ल्यूकोसाइटोसिस की जो आपका, अ, डिसऑर्डर है वो आपके बॉडी में फॉर्म होता है। तो यहाँ पे राइट आंसर होगा increase in the number of W B C, that is white blood cells. Okay, so next question is the vasculitis and a fungal infection in central nervous system is caused by. तो सीएनएस के अंदर जो आपका वैस्कुलाइटिस एक फंगल इन्फेक्शन है वो किसके द्वारा कॉज होता है? तो आपका म्यूकोरमाइकोसिस एंड एस्पर्जिलोसिस दोनों का, यानी एस्पर्जिलस और म्यूकर दोनों की वजह से आपका जो है एक वैस्कुलाइटिस जो है आपका फॉर्म होता है। ये एक आपका फंगल इन्फेक्शन है आपका सेंट्रल नर्वस सिस्टम के अंदर कॉज होता है। ठीक है, next question is following are the cause of primary gouts. ठीक है, इनमें से सब एक प्राइमरी कॉज है गाउट के, एक्सेप्ट कौन सा? ठीक है, तो it is cause due to the reason of increase uric acid production. तो इसकी वजह से नहीं होता है, आपके यूरिक एसिड प्रोडक्शन की वजह से नहीं। It is associated with the crystallization of monosodium urate within जो गाउट जो बाद में आपका स्टोन फॉर्म हो जाता है, गाउट जो छोटे छोटे आपके पार्टिकल्स जो फॉर्म होते हैं वो क्या होते हैं, जब आपके सोडियम्स होता है, ठीक है, सोडियम होता है और आपके जॉइंट्स होते हैं उसके अंदर क्रिस्टलाइजेशन की छोटे छोटे क्रिस्टल्स जो होते हैं वो फॉर्म हो जाते हैं। Increase uric acid synthesis in the idiopathic reasons. It is caused due to the peripheral deficiency of hypoxanthine guanine phosphoribosyl transferase. ठीक है, तो ये सारे रीजन है एक्सेप्ट बी। ठीक है, तो B will be the right answer. Two twenty five number question क्या कह रहा है, which statement about type 2 diabetes mellitus is incorrect? Type 2 diabetes mellitus जो होता है उसके कंपैरिजन में कौन सा आपका जो है रॉन्ग आपका ऑप्शन होगा? It is caused by the peripheral resistance to the insulin action. It is caused due to the inadequate secretion of pancreatic B beta cells. It is an autoimmune disease characterized by the pancreatic beta cell destruction, और it is the most common form of type 1 diabetes. तो यहाँ पे आपका ये जो होगा वो गलत होगा, क्योंकि आपको जो वैसोप्रेसिन जो है आपका एंटीड्यूरेटिक हार्मोन जो होता है वो रिलीज नहीं हो पाते, इसलिए आपका टाइप 2 डायबिटीज मेलाइटस जो है वो कॉज होता है। तो यहाँ पे आपका बी आंसर जो होगा, सॉरी सी जो होगा वो आपका करेक्ट आंसर होगा। ठीक है, 226 नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है, which statement about the cyclooxygenase COX enzyme is incorrect. तो आपको ये बताना है। तो यहाँ पे आपका राइट आंसर क्या है, it is involve in the prostaglandin synthesis. COX जो आपका C O X, COX2 जो है is express constitutively and serves at the homeostatic function. The products of COX-1 prostacyclin have cytoprotective functions. NSAID induced gastropathy and gastritis occurs due to inhibition of COX and synthesis of prostaglandin PGE2 and PGI2. तो यहाँ पे आपका राइट आंसर क्या होगा, सेकंड। तो ये आपका इनकरेक्ट स्टेटमेंट है रिगार्डिंग आपका साइक्लोऑक्सीजनेज, ठीक है। तो आपका B will be the correct answer. Next will talk about select a drug from the list which acts as a enzyme inhibitor. तो आपके एंजाइमेटिक एक्शन को रोकने के लिए आपका कौन सा ड्रग है जो आपका यूज किया जाता है, तो आपका ओमिप्राजोल जो होता है वो एंजाइमेटिक एक्शंस को रिड्यूस करने के लिए यूज किया जाता है, ठीक है। Next question, following anti hypersensitive agent are unsafe in hypersensitive pregnant womens. तो यहाँ पे बोल रहा है कि आपका कौन सा एंटी हाइपरसेंसिटिव एजेंट जो है वो आपका अनसेफ होता है हाइपरसेंसिटिव प्रेग्नेंट वुमेन्स के लिए। तो आपका मिथाइल डोपा जो है वो आपका यूज नहीं किया जाता है जब आपके वुमेन्स जो कि काफ़ी ज़्यादा सेंसिटिविटी के अंदर है आपके एक प्रेग्नेंट कंडीशन के अंदर, ठीक है। Next will talk about which is the following statement is incorrect about the adverse drug reaction. तो adverse drug reaction type A के बारे में कौन सा स्टेटमेंट जो है वो गलत है ये पूछ रहा है। These are the drug dose dependent reaction, they are the pharmacologically predictable, these are managed by dose adjustment, these are usually led to high mortality. तो यहाँ पे आपका रॉन्ग आंसर क्या होगा, these are usually to high mortality. तो आपके हाई मॉर्टेलिटी के लिए ये आपका जो है रेस्पॉन्सिबल नहीं होता है, ठीक है। In 220, in children due to the greater metabolic clearance than adult, which drug is required to be given in higher dose to achieve plasma con-, uh, achieve plasma concentration like those observed in adults. तो आपका जो बच्चे होते हैं उनके अंदर हाई मेटाबॉलिक क्लियरेंस होता है, ठीक है। तो कौन सा ड्रग जो है वो आपको दिया जाता है ताकि उनके अंदर वही प्लाज्मा कंसंट्रेशन जो मिल सके जो कि उनके एडल्ट के अंदर प्रेजेंट था। तो आपका इसमें कौन सा ड्रग जो है वो यूज किया जाएगा, तो यहाँ पे आपका राइट आंसर क्या होगा, फिनाइ-, फिनाइटोइन, आपका कार्बाएजेपाइन, थियोफाइलिन, ये सारे ड्रग्स जो हैं आपके यूज किए जाएँगे ऑल ऑफ द एबव, ठीक है।
A patient was an anticoagulant therapy with warfarin. He was prescribed Zafirlukast Z and the management of bronchial asthma. However, the initiation of Zafirlukast blood level in the warfarin evaluated, evaluate, elevated. What could be the reason of the elevation of blood level of warfarin? So यहाँ पे आपका राइट आंसर होगा कि आपका जो ज़ाफिरलुकास्ट है reduces the metabolism of warfarin, that's why जो आपका ब्लड के अंदर जो है आपका एलिवेशन हो गया वारफरिन का, ठीक है। तो आपका राइट आंसर क्या होगा? B. The drug, which drug is used as an antidote in the paracetamol overdose poisoning? तो जब आप ज़्यादा आपके बॉडी में आप पैरासीटामोल जो आपको फीवर के लिए आप लेते हैं ज़्यादातर, तो अगर उसकी जो आपका ओवरडोज है उसकी वजह से पॉइजनिंग हो तो कौन सा आपका एंटीडोट जो है वो यूज़ किया जाता है? तो acetyl cysteine and methionine both are used as the antidote for paracetamol overdose or poisoning. Next we'll talk about metoclopramide and antiemetic drug has antagonistic action on which receptor? So it has 5-HT4 receptor के ऊपर जो होता है इसका एगोनिस्टिक एक्शन जो है आपको देखने को मिलेगा। 234th number question, which anticholinesterase agent is used for the diagnosis of mythax, mythas, myasthenia gravis? Myasthenia gravis के लिए आप कौन सा जो है एंटी क्लोरिस्टरेज एजेंट जो है वो आप यूज करेंगे? तो here right answer will be edropho, edrophonium will be used. So right answer will be B.
Next is tumor marker C A one two five is indicative of which cancer? So the right answer will be ovarian cancer. Inspiratory capacity of the sum of inspiratory reserve volume and, तो यहाँ पे आपका जो इंस्पायरेटरी कैपेसिटी है वो किसका सम है, आपका इंस्पायरेटरी रिजर्व वॉल्यूम और टाइडल वॉल्यूम का, ठीक है। The layer of mucous membrane that comes in direct contact with the G I tract यानी कि गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल ट्रैक्ट is, तो वो आपका क्या होगा, एपिथेलियम लेयर। तो आपका जो स्टमक का जो म्यूकस लेयर होता है वो आपके गैस्ट्रो इंटेस्टाइनल ट्रैक्ट के डायरेक्ट कॉन्टैक्ट में आता है, वो होता है आपका epithelium layer in your stomach, ठीक है। Which of the following, which of following are various refraction abnormalities of eyes except, तो यहाँ पे बोला कि कौन कौन से आपका एक रिफ्रैक्शन एबनॉर्मलिटीज है आईज के, ठीक है। तो आपका हाई मायोपिया, हाइपरोपिया, एस्टिग्मेटिज्म जो होता है, ये सारे आपका क्या है, एक तरह के एबनॉर्मलिटीज ऑफ आई हैं, but the ametropia is not an refractive abnormality of eye. Okay, so the right answer will be B. Which type of cell in the bone tissue participate in the resorption of bone? तो आपके रिसॉर्प्शन ऑफ बोन का मतलब क्या है कि जो आपके बोन की फॉर्मेशन के लिए कौन-कौन से जो है आपके टिश्यूज जो है वो आपके रिस्पॉन्सिबल होते हैं। तो आपके ऑस्टियोब्लास्ट जो सेल्स होते हैं they are responsible for the resorption of bones. Okay, the chemical that stimulate the gustatory receptor cells are known as, तो यहाँ पे आपका राइट आंसर होगा टेस्टेक्टेंट्स, ठीक है। 241 नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है, the type of membrane transport that use ion gradient as energy source is, so here the right answer will be secondary active transport. The integral 242 number question, an integral member protein can be exerted with, so here the right answer will be a solution containing detergent. Solution containing detergent will be the right answer. ये आपका सही आंसर होगा। 243 नंबर क्वेश्चन के बारे में अगर बात किया जाए तो क्या कह रहा है, regular during regular checkup a child is detected with the erupted bone mineralization, which of the following vitamin deficiency can be caused by this problem. तो क्या आपकी जब बोन की बात किया जा रहा है कि बोन की मिनरल्स की कम है, तो बिल्कुल सही बात है कि कैल्सीफेरॉल जो होता है उसकी डेफिशिएंसी आपकी होगी, यानी विटामिन डी की डेफिशिएंसी मेनली देखी जा रही है आपके चाइल्ड के अंदर, ठीक है।
244 नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है, which of the following are the major event in electron transport chain. आपके इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट चेन में आप कौन के कौन कौन से मेजर इवेंट होंगे? तो आपका यहाँ पे आंसर है electron flow and release of energy, proton gradient formation, proton motive force driven ATP synthesis, ये सारे जो है यानी कि all of the above will be right answer. ठीक है, आपका इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट चेन के अंदर ये सारे इवेंट्स अकर करते हैं। Next question is which of the following statement about the Michaelis Menten kinetics is correct. तो यहाँ पे पूछ रहा है कि कौन सा स्टेटमेंट जो है वो करेक्ट है, तो आपका राइट आंसर होगा डी, दैट मीन्स के एम। ठीक है, the Michaelis constant is the measure of enzyme affinity to the substrate, यानी कि एक एंजाइम कैसे अपने सबस्ट्रेट के साथ कंबाइन करता है और एक रिएक्शन जो है अकर होती है उसका जो है वो कांस्टेंट होता है। के एम कांस्टेंट जो है एक मेजर है किसका, enzyme affinity to its substrate. This is the right answer. Okay, अगला क्वेश्चन क्या है आपका, Marfan syndrome is caused by mutation of mutation in the gene which encodes for. तो यहाँ पे पूछा है कि मार्फेन आपका एक तरह का एक जीन है, वो आपके किसके लिए आपका इनकोड करता है, तो यहाँ पे आपका राइट आंसर होगा fibrillin. Fibrillin will be the right answer. Okay, next will talk about dimethyl sulfoxide यानी कि DMSO is used for. So it is used as a cryoprotectant. तो आपका जो सेल का प्रोटेक्शन, जो क्रायो प्रोटेक्शन होता है उसके लिए आपका यूज किया जाता है dimethyl sulfoxide. Which of the following is not a part of growth medium in animal culture? तो एनिमल कल्चर के अंदर आपका कौन सा ग्रोथ का पार्ट नहीं होगा? So starch is not a growth part medium in the animal culture. Serum, carbon sources, inorganic salts, ये सारे आपके एनिमल कल्चर के अंदर यूज किए जाते हैं। Next we'll talk about in which phase secondary metabolites are produced. So here the right answer will be stationary phase. तो सेकेंडरी मेटाबोलाइट्स आपके स्टेशनरी फेज में अकर होते हैं। ठीक है, Who developed the chemical technique synthesis polynucleotides? ठीक है, तो आपका हरगोविंद खुराना सर ने जो है आपका सिंथेसिस और सिंथेसाइज सिंथेसाइज पॉलीन्यूक्लियोटाइड्स का जो टेक्निक है वो दिया था। ठीक है, the first hormone produced by bacteria in used in the recombinant DNA technology वो था आपका इंसुलिन। ठीक है, तो पहला आपका इंसुलिन जो है वो यूज किया गया था in the recombinant DNA technology.
252 नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है, which of the following is affected by the use of antibiotic that inhibit और इनएक्टिवेट द सेलुलर राइबोसोम। तो यहाँ पे ये पूछ रहा है कि आपका सेलुलर राइबोसोम्स का जो है अगर एक्टिविटी को आपको इनहिबिट करना और इनएक्टिवेट करना है तो आपको इनमें से किसका, कौन से एंटीबायोटिक का यूज करना होगा। तो यहाँ पे आपका राइट आंसर होगा प्रोटीन सिंथेसिस। अगला क्या कह रहा है, अगर देखिए अगर आपका जो राइबोसोम्स है उनकी एक्टिविटी इनहिबिट हो जाती है किसी एंटीबायोटिक की वजह से तो क्या होगा, मेनली आपके राइबोसोम क्या करते हैं कि प्रोटीन सिंथेसिस तो कर रहे होते हैं तो प्रोटीन सिंथेसिस नहीं हो पाएगी, ठीक है। तो 253 नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है, at temperature of 160 160 degree Celsius for 1 hour complete, complete sterilization occurs in. So यहाँ पे आपका हॉट एयर ओवन के अंदर 160 डिग्री के, अ, सेल्सियस पे आप क्या करते हैं, आपके जितने भी इक्विपमेंट्स, जितने भी आपके कल्चर मीडिया, चाहे फंगल कल्चर हो, एनिमल कल्चर हो, उसको आप क्या करते हैं, स्टेरलाइज करते हैं इन हॉट एयर ओवन, ठीक है। 254 नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है, condensation of light in light microscope is done by. तो आपका जो लाइट माइक्रोस्कोप के अंदर कंडेंसेशन जो प्रोसेस होता है वो आपका कंडेंसर के अंदर किया जाता है। So right answer will be condenser. Which of the following are the acid fast microbes? So here mycobacteria, bacteria spores, nocardia, all of them will be the right answer. These are the acid fast microbes. A disease that can be transmitted by an infected agent from one individual to another is known as. तो बिल्कुल भी इसको हम कंटेजियस डिजीज या फिर कम्युनिकेबल डिजीजेस कह सकते हैं, जो कि आपका एक दूसरे के कॉन्टैक्ट में आने से फैलती है, ठीक है। पेंडेमिक जैसे कि आपका कोरोना था वो पेंडेमिक हो गया, ठीक है, यानी कि एक आपके थ्रू आउट वर्ल्ड काफ़ी ज़्यादा देर तक आपका फैला रहा। एपिडेमिक एक पर्टिकुलर लोकेशन पे आपका बहुत ज़्यादा कॉज करता है डिजीज, ठीक है, उसको आप एपिडेमिक कहते हैं पर्टिकुलर लोकेशन के अंदर। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, which of the following methods are employed for sterilization of fermented equipments. तो फर्मेंटेड इक्विपमेंट्स को आपका अगर स्टेरिलाइजेशन करना है तो उसके लिए कौन-कौन से मेथड्स जो है वो आप यूज करेंगे। So here the right answer will be radiation method, chemical method and heating method, यानी कि सारे मेथड्स आप यूज करते हैं, ठीक है। 258 में अगर हम बात किया जाए तो immunity acquired by the inoculation of living organism of attenuated virulence is known as. So here the right answer will be artificial active immunity.
The guna and virya of Zingiber officinale is respectively. So आपका जो गुना वीरा जिंजिबर ऑफिसिनल का मतलब क्या होता है, आपका जिंजर की बात की जा रही है, यानी कि अदरक की, ठीक है। The guna and virya of Zingiber officinale is आपका लघु स्निग्धा एंड उष्णा, ठीक है। तो ये आपका होता है आपका जिंजिबर ऑफिसिनल। अब C will be the right answer. The composition of तिक्त रसा इज, तो आपका तिक्त रस किससे बना हुआ होता है, तो आपका वायु एंड प्लस आकाश से आपका तिक्त रस जो होता है वो बना होता है। ये सब आपकी जो आयुर्वेदिक मेडिसिन हो गई उसके अंदर आपका ये सारी चीज़ें आती है, ठीक है। All of the following contains indole miotic except आपका एट्रोपिन, ठीक है। Right answer will be atropine. Reserpine हो गया या स्ट्रिकाइनाइन हो गया, फाइकोस्टिग्नाइन हो गया, ये सारे के अंदर आपका इंडोल मियोटिक मियोटी जो होता है वो प्रेजेंट होता है, बट एट्रोपिन के अंदर प्रेजेंट नहीं होता है। अगला का what does holistic mean in reference to holistic medicine. Holistic का मतलब क्या होता है, जब आप होलिस्टिक मेडिसिन की बात कर रहे होते हैं तो, तो एड्रेसिंग द होल पर्सन, ठीक है, पूरे इंसान के बॉडी पे असर करने वाली मेडिसिन को क्या कहते हैं आप, होलिस्टिक मेडिसिन कहते हैं। अगला क्या कह रहा है, opium alkaloid have isoquinoline ring system is. तो आपको पता है ओपियम जो होता है वो पॉपी से निकाला जाता है, ठीक है, पेपियम सो, सोमेनिफेरा जो होता है, पेपावर सोमनीफेरा से, तो यहाँ पे आपका राइट आंसर क्या होगा, पेपावराइन, ठीक है। तो जो ओपियम के अंदर एल्कलॉइड कंपाउंड जो प्रेजेंट होता है जो कि होता है papaverine. Next question, the microscopical examination of crude drugs involves. So आपको पता है कि इसके क्रूड ड्रग्स के अंदर आपका क्या क्या इन्वॉल्व होगा, determination of size of different cells and tissues, determination of the shape of different cells and tissues, determination of relative position of different cells and tissues. So all of the above will be the right answer. 265, in which of the following forms does the aglycone moiety in the sennoside A and sennoside B is present? So it is present in the dextrorotatory and meso forms. The cyanogenetic glycosides are, तो आपके जो काइनोजेनेटिक ग्लाइकोसाइड्स होते हैं वो आपके ओ ग्लाइकोसाइड्स होते हैं। So right answer will be O glycosides. Okay, Valerian herb is use to treat. तो आपका जो वेलेरियन हर्ब होता है वो आपके इंसोम्निया, यानी कि जिन लोगों को जा-, नींद नहीं आती है प्रॉपर, यानी कि जो सो नहीं पाते हैं, उसको ट्रीट करने के लिए आपका वेलेरियन हर्ब जो है वो आपका यूज किया जाता है। Next question is which of the following drug is और are use as anti depressant, यानी कि जो लोग बहुत ज़्यादा डिप्रेस रहते हैं, यानी कि जिनको, अ, बहुत ज़्यादा सोचते हैं, बहुत ज़्यादा डिप्रेस रहते हैं, एंटी डिप्रेसेंट आपका जो ड्रग होता है वो कौन कौन सा है। तो यहाँ पे आपका देखिएगा हाइपरिशियम, मिलीपर्टिशियस, सेंट जॉन्स वॉट, ये सारे आपके एक तरह से एंटी डिप्रेसेंट ड्रग है। तो right answer will be all of the above, ठीक है, ऑल ऑफ द एबव जो होगा वो आपका करेक्ट आंसर होगा। यहाँ पूछ रहा है which of the following statement about the camptothecin is incorrect. तो कैम्पोथेसिन के बारे में कौन सा जो स्टेटमेंट है वो आपका इनकरेक्ट है, ये आपसे पूछ रहा है। It has yellow needle shape crystals, it does not respond Dragendorff and Mayer's reagent test, it is very weakly basic alkaloid, it forms stable salt with minerals. तो यहाँ पे आपका डी जो होगा वो करेक्ट आंसर है, ये स्टेटमेंट जो है वो गलत है, बाकी सारे स्टेटमेंट सही हैं, ठीक है। Which of the following cinchona alkaloid gives the blue fluorescence on treatment with the concentrated H two S O four, यानी कि आपका जो सल्फ्यूरिक एसिड के साथ आपका जो है ब्लू फ्लोरेसेंस जो वो देता है वो कौन है, कौन सा आपका एल्कलॉइड है। तो आपका क्यूनाइन जो होता है वो आपका ब्लू फ्लोरेसेंस देता है। So right answer will be C, quinine. Okay, so next आपका मैच द फॉलोइंग वाला क्वेश्चन है, तो इसमें हम देख लेते हैं क्या कह रहा है कि आपका राइट आंसर क्या होगा। तो राइट आंसर होगा आपका कि जो आपका कैम्पोथेसिन है वो आपका एक तरह का ट्रांसक्विलाइजर है, ठीक है, सॉरी एक तरह का जो आपका कैम्पोथेसिन है वो आपका एक तरह का ल्यूकेमिया, ल्यूकेमिया के लिए आप उसको यूज कर सकते हैं, ठीक है। Next will talk about the boswellic acid, वो आपका रिमो-, रूमेटॉइड आर्थराइटिस के लिए आप यूज कर सकते हैं। नेक्स्ट we call जिंको लाइट जो है वो आप यूज कर सकते हैं प्रोस्टेट कैंसर के लिए। एंड द वेलीपोट्राइट्स जो होता है वो आप यूज कर सकते हैं किसके लिए, as a tranquilliser. So the right answer will be 2, 1, 4 and 3. ठीक, next we'll talk about which of the following nutraceuticals has the anti inflammatory activities. तो जो आपके एंटी इन्फ्लेमेटरी एक्टिविटीज़ किसके अंदर, क्योंकि सूजन जो है वो ना आए उसके लिए आप कौन सा न्यूट्रा न्यूट्रास्यूटिकल्स जो है आप यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पे आपका राइट आंसर होगा ऑल, जो कि है आपका capsaicin, quercetin, linolenic acids, all have the anti-inflammatory activities. WHO World Health Organization guidelines for the general limit of harmful organic matter in herbal drug is. So आपका पता है कि जो हार्मफुल ऑर्गेनिक मैटर होते हैं हर्बल ड्रग के अंदर वो क्या होते हैं, बिल्कुल उससे फ्री होंगे, टोटली फ्री फ्रॉम इट, बिल्कुल भी उसके अंदर प्रेजेंट नहीं होना चाहिए। नेक्स्ट आपका मैच द फॉलोइंग से आपका क्वेश्चन है, तो कह रहा है कि क्लोव ऑयल जो होता है वो किसके लिए आपका यूज़ किया जा रहा है, आपका एज अ यूजिनॉल आप उसको यूज़ करते हैं। फिनाइल ऑयल जो होता है आपका एनिटॉल की तरह आप यूज़ करते हैं। यूकलिप्टस ऑयल की अगर बात की जाए तो आप उसको किस तरह आप यूज़ कर रहे हैं, एज अ सिनॉइल, एंड अगर आप पेपरमिंट की बात करें तो आप उसको एज अ मिथेनॉल आप उसको यूज़ करते हैं। ठीक है, तो आपका राइट आंसर क्या होगा, D will be the right answer. Glycyrrhizin a sweet principle of liquorice is, तो जो आपका लिक्वराइज के अंदर आपका स्वीटनेस आपका प्रेजेंट होता है ड्यू टू द ग्लाइसीरेजिन, और ये क्या होता है आपका potassium and calcium salt of glycyrrhizin जो होता है वो ग्लाइसरेजिनिक एसिड होता है, उसके वजह से आपका ग्लाइसरेजिन जो होता है वो फॉर्म होता है, और ये आपका एक स्वीटनेस प्रोवाइड करता है किसके अंदर, आपका लिक्वराइज के अंदर। So right answer will be D. Match the following से आपका अगला क्वेश्चन है, यहाँ पे आपको बताया बोला कि आपका रोमेलिन जो होता है वो आपका यूज किया जाता है एज एन एनेस्कोमोक्सस के तौर पे आपका। देन आपका एल एस्पराजाइनेज आपका यूज किया जाता है फॉर ई कोलाई। सुटिलेंस जो होता है वो आपका यूज किया जाता है as bacillus subtilis, and collagenase जो होता है वो आपका यूज किया जाता है फॉर एस स्कर्फ एस कोलाजिनेज जो आपका यूज किया जाता है फॉर सी हिस्टोलाइटिसियम। ठीक है, so right answer will be B.
अगला मैच द फॉलोइंग आपके बारे में बात करते हैं तो क्या है आपका गम घटी जो होता है वो आपका यूज किया जाता है। ए का क्या होगा, वन आंसर होगा। बी का इंडियन गम की अगर बात किया जाए तो क्या होगा आपका five is the correct answer. C की बात किया जाए कि गम कराया की अगर बात किया जाए तो वो आपका राइट आंसर क्या होगा, थ्री। एंड डी की अगर बात किया जाए तो आपका राइट आंसर क्या होगा, C. Okay, so right answer will be D. तो आप इस तरह से इसको मैच कर सकते हैं कि ये सारे आपके ड्रग्स हैं और इनके बायोलॉजिकल सोर्सेज के नाम यहाँ पे दिए हुए हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, which of the following has largest value of stomatal index determination on the upper leaf surface. So digitalis lanata will be the right answer. Gallotannin in the nut gall and ellagitannin in the oak are, तो ये दोनों क्या है आपका हाइड्रोलाइसेबल टेनिन्स जो होते हैं वो प्रेजेंट होते हैं ओक के अंदर, ठीक है। अगेन आपका मैच द फॉलोइंग क्वेश्चन है, तो यहाँ पे बोला एल्कलॉइड्स दिया है और कि कौन सा कैटेगरी है दिया हुआ है और आपके कौन सा एल्कलॉइड इस कैटेगरी के अंदर आते हैं वो आपको मैच करना है। तो हम बात करते हैं आपका एमिजोल के बारे में। एमिडाजोल की अगर बात की जाए तो ये आपका एक तरह से आपका पिलोकार्पाइन है। इंडोल की अगर बात किया जाए तो वो आपका रेसरपाइन है, ठीक है। आइसोक्यूनोलाइन की अगर बात किया जाए तो वो आपका पेपावराइन है जो आपका पॉपी ओपियम से निकलता है आपका। अगर स्टेरॉइडाइल की बात किया जाए तो वो आपका जो राइट आंसर होगा वो आपका कोनिसिन से होगा, तो राइट आंसर will be C, ठीक है। Next we'll talk about which of the following is not required for garment used for personal in aseptic rule as per D and C rules in 1947. Cotton garment should be used is the right answer. As per D and C Act 1940, if drug is imported under a name which belong to another drug, it shall be deemed to. अगर एक ड्रग का नाम जो है वो बिल्कुल दूसरे ड्रग की तरह सेम होता है तो वो आपका स्प्यूरियस ड्रग के अंदर आपका कंसिडर किया जाता है, ठीक है।
जो आपका जीएमपी होता है गुड मैन्युफैक्चरिंग प्रैक्टिस के अंदर related to the factory premises of Unani medicine are prescribed in schedule T, ठीक है, शेड्यूल टी के अंदर आपका ये प्रेस्क्राइब किया गया है, ठीक है। As per the provision of schedule K, which one of the following class of drug is not exempted for a sale license required under the provision of chapter 4 of D and C Act 1940 and rules under and the rules there under in the ibuprofen tablets will be the right answer. Under Schedule F, Part 12B, the prescribed period of defamation of blood donation in case of typhoid is. Right answer will be 12 months after the recovery, यानी कि अगर टाइफॉइड होने के 12 मंथ के बाद ही आप क्या कर सकते हैं, ब्लड डोनेट कर सकते हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन क्या है, Which of the following preparation is treated as the preparation capable of being used as ordinary alcoholic beverage, hence it is liable to duty as per the Medicinal and the Toilet Preparation Act 1959? So here the right answer will be Ayurvedic preparation made by distillation. A will be the correct answer. Next is, which of the following is the expiry date of Asava Arishta Ayurvedic medicine? तो असर्वा, असवा अरिष्ट आयुर्वेदिक मेडिसिन की कोई भी एक्सपायरी डेट नहीं होती है, have no expiry date will be the correct answer. Which one of the following act is not an offence under a Drug and Magic Remedy Act 1954? Advertisement of an astrologer will be the correct answer. ये कोई आपके ऑफेंस के अंदर नहीं आता है। बाकी advertisement referring to use of an Ayurvedic medicine for correction of menstrual disorder in womens, ये आपका एक ऑफेंस के अंदर आता है, ठीक है। Advertisement referring to use of homeopathic medicine for preventing of cataract, advertisement referring to use of Unani drug for treatment of prevention of AIDS, ये सारे जो है आपका एक ऑफेंस के अंदर आते हैं। But advertisement of an astrologer is not an offence under the Drug and Magic Remedies Act 1954. Bureau of Indian Standard is engaged in developing standard for which sector? So आपका जो ब्यूरो ऑफ इंडियन स्टैंडर्ड है जो कि आपका ग्रेडिंग और स्टेरिलाइजेशन करता है, तो उसके लिए ये आपका किसके लिए रेस्पॉन्सिबल है? It is responsible for the chemical, food and agriculture, medical equipments and hospital planning. All of the above will be the correct answer. Okay.
Next we'll talk about which one of the following presently effective regulation provide the registration of pharmacist to regulate the entry of a person into the profession. So here the right answer will be Pharmacy Act 1948. ठीक है, Next question is which of the product are under regulation of production by USFDA? तो United States Food and Drug Administration के अंदर आपका क्या क्या आता है? तो आपका bottled water, prescrip-, prescription drugs, non prescription drugs, all are will be coming under USFDA. ठीक है, as per the section twenty twenty, as per the section 22, the Food Safety and Standard Act 2006, foods for special dietary use may be formulated as, as except, यानी कि इनके अलावा किसका, तो आपका पेरेंट्रल्स, पेरेंट्रल्स के अलावा आपका पाउडर फॉर्म में, ग्रैन्यूल्स फॉर्म में, कैप्सूल के फॉर्म में आपका जो है फूड को as a special dietary use के लिए आप यूज कर सकते हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्या है आपका, which one of the following criteria should be invention to be patentable not required to meet as per Patent Act 1970. So here the right answer will be your priority date, novelty, industrial application, inventive steps, ये सारे आपके अंदर आते हैं पेटेंटल एक्ट के अंदर। बाकी आपका प्रायोरिटी डेट्स जो होता है वो इसके अंदर नहीं आता। ठीक है, next question is which one of the following management function encompasses defining a organization's goal, establishing an overall strategy for achieving those goals and developing a comprehensive set of plan to integrate and coordinate activities. तो ये सारा आपका क्या एक प्लानिंग के अंदर आता है। ठीक है, whenever you plan something तो उसके अंदर क्या आता है, आपका एक ऑर्गेनाइजेशन आता है, ठीक है, गोल आता है, एक गोल जिस पे आपको काम करना है, उसके लिए एक डिफाइंड स्ट्रेटजी होता है। ठीक है, उनके लिए आपको, अ, जो वर्क प्लान होता है वो आप सेट करते हैं। तो एक प्लानिंग के अंदर ये सारी चीज़ें आती है। So the right answer will be planning. Okay, 295th number question में क्या कह रहा है, which one of the following defines how task are formally divided, grouped and coordinated. तो एक ऑर्गेनाइज ऑर्गेनाइजेशनल स्ट्रक्चर के अंदर ही क्या होता है, एक जॉब जो आपको दी जाती है उसका वेल स्ट्रक्चर में वो डिवाइड होता है, एक ग्रुप को डिवाइड किया जाता है नहीं, एक प्रॉपर जो उसका रिस्ट्रक्चर है कि प्रॉपर डिस्ट्रीब्यूशन जो किया जाता है एक जॉब का, वो किसके अंदर, एक ऑर्गेनाइजेशनल स्ट्रक्चर के अंदर आपको देखने को मिलेगा। ठीक है, 296 नंबर क्वेश्चन की अगर बात किया जाए तो क्या पूछ रहा है, which of the following is referred as a downward communication. Downward communication के आप किसको रेफर करेंगे, suggestion box, employee attitude survey, grievance procedure, और आपका राइट आंसर यहाँ पे क्या होगा, ए होगा। Email from the team leader to the member to his team reminding team of an upcoming deadline. जब मतलब एक हायर अथॉरिटी से जब एक लोअर अथॉरिटी की तरफ आपका क्या होता है, मैसेज फ्लो करता है, तो उसको आप क्या कहते हैं, डाउनवर्ड कम्युनिकेशन कहते हैं। ठीक है, next will talk about which of the following inventory models are used in the calculation of time of inventory orders. So reorder point model will be the correct answer to calculate the timing of inventory orders. According to Herzberg's motivation hygiene theory, the intrinsic factors are related to. So जो भी आपके intrinsic factors है वो आपके job satisfaction से related होते हैं. So the right answer will be job satisfaction. Next we'll talk about which of the following is not typically used procedure to reduce the number of employees. So आपका down turns, ठीक है, डाउन टर्न्स अगर आपका होता है तो वो आपका क्या करता है, इस वजह से आपके एम्प्लॉयज़ जो होते हैं वो रिड्यूस नहीं होते। किसी भी कंपनी में जो आपके एम्प्लॉयज़ काम कर रहे हैं उसके अंदर टर्मिनेशन की वजह से आपके क्या हो सकता है, आपके एम्प्लॉयज़ का नंबर रिड्यूस हो सकता है, उनकी रिटायरमेंट अगर होती है तो, और उनका जो ले ऑफ यानी कि अगर आप उनकी कोई एक्टिविटी की वजह से आपका जो है बेनिफिट नहीं मिल रहा है तो, लेकिन आपका जो डाउन टर्न्स, अगर आपकी कंपनी के अंदर डाउन टर्न्स आ रहे हैं तो उसकी वजह से क्या होता है कि आप जो है टोटल नंबर ऑफ एम्प्लॉय का रिडक्शन नहीं हो रहा होता। ठीक, थर्ड 300 नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है, a frequently used method for determining training need involves. ठीक है, तो आपका यहाँ पे पूछ रहा है कि आपका frequently used method for determining training needs, यानी कि एक एम्प्लॉय को ट्रेनिंग देने की जरूरत है उसके अंदर क्या क्या आपका आएगा। In depth interview of randomly selected employees. ठीक है, अगला क्या, group discussion with the employee group, observation analysis conducted by the training experts. तो ये सारे मेथड ने जिससे आप ट्रेनिंग अगर आपको देनी है तो उसमें आप इंटरव्यू तो पहले कंडक्ट होता है, ग्रुप डिस्कशन अगर किया जा रहा है, ऑब्जर्वेशन एनालिसिस, तो यहाँ पे क्या होगा, none of the above will be the correct answer, यानी कि ये सारे मेथड क्या होते हैं आपके ट्रेनिंग डिटरमाइनिंग मेथड के अंदर नहीं आते हैं। So the right answer will be D. तो ये थे आपके सारे क्वेश्चंस जो क्या आपके Assistant Commissioner for Food Safety के अंदर पूछे गए थे। सो, इस लेवल की आपको प्रिपरेशन करनी होगी अगर आप Food Safety Officer के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं। So thanks for giving your time. Till then, stay preparing, take care of yourself and thanks for watching Agriculture and GK.